सब्सक्राइब नाओ और प्रेस तब बेल आइकेट नेवर मिस अन अपडेट नमस्कार दोस्तों मिशन सी यूटी दोजर्टेश में स्वागत करता हूँ आपका करेंट अफेर के सूपर फर्स्ट रिविजन सेशन में आज आप सभी का स्वागत हैं और आज हम लोग जो डिस्कस करने जा रहे हैं बहुत ही महत्पूर्ण हमारे जो कुश्चिन से करेंट अफेर के जो आपके एकजाम में पूछे जा सकते हैं आगामे शिफ्ट में वो हम लोग डिस्कस करेंगे करना क्या है जल्दी से आप सब को जुड़ जाना है सेशन को एक बार लाइक करना है लिंक को कॉपी करके उसको शेर करना है और अगर नए है तो चैनल को सब्स्क्राइब करना नहीं भूलेंगे और बेल आइकन बे जरूर दबाएंगे तो चले श्टार्ट करते हैं अब वेरी इंपॉर्डेंट सेशन जो करेंट अफिर की सूपर फास्ट रिवीजन एक्स्प्रेस है उसको श्टार्ट करेंगे और सबसे पहले आपके सामने हम लोग डिस्कस करने वाले हैं 2023 में जो CUT के एक्जाम सुए हैं जिन तिथियों में जिन शिफ्टों में उन में से कुछ महत्पूर्ण memory-based question आपके लिए लिकर आया है तो देखते हैं सबसे पहले CUT 2023 का memory-based paper हम लोग देखने जा रहे हैं जो आपके लिए बहुत ज़्यादा लाबकारी साबित होगा ठीक है तो देखते हैं चलिए सबसे पहला question ये रहा आपके सामने बताईए Ignited Minds पुस्तक के लिखा कौन है Who is the author of the book Ignited Minds और 2023 का memory-based paper है उसका question है और आपके options हैं Dr. A.P.J. अबदुलकराम सादार पतेल, महत्मा गांधी और इन में से कोई नहीं तो जल्दी जल्दी answer करना है बच्चों और बता देना है इसका right answer क्या होगा A very important question जल्दी से बताईए इसका right answer क्या होगा आप सभी बच्चों का समय शुरू होता है अब फटा-फट answer आने शुरू हो जाने चाहिए चलिए जल्दी से बताईए चलिए बहुत ही बढ़िया question था और बहुत ही बढ़िया तरीके से आप लोगों ने answer करना शुरू किया है याप पर तो देखते हैं right answer क्या होगा ignited minds फुस्तक के लेखा कौन है who is the author of the ignited minds तो देखते हैं right answer क्या होगा ये रहे आपके options और right answer आपका है missile man of India के नाम से भी जानते हैं तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ इनके बारे में बहुत इमात्पूर facts missile man of India clear है विटा सभी बच्चों को missile man of India के बारे में इनको missile man भी बोलते थे तो आपके लिए important है exam में पूछा जा सकता है clear है ये पहला fact हो गया दूसरा चीज आप सबको पता होगा भारत के पूर्व राश्पती भी रह चुके है ठीक है भारत के पूर्व राश्पती भी रह चुके है और इनकी एक बहुत ही प्रसिद्व पुस्तक है ignited minds के लावा the wings of fire the wings of fire भी इन्होंने लिखी है और बहुत ही famous पुस्तक है और यकीन मानिए अगर आप लोग को समय मिलेगा कभी तो अपने जीवन में इस किताब को जरूर पढ़िएगा और बहुत ही बढ़िया तरीके से उसको लिखाए इन्होंने अपने जीवन के किन को लिखाए अपने जीवन के इस मरणों को उसमें mention किया है बहुत ही उपयोगी बहुत ही motivating book है और अपने जीवन में एक बार जरूर पढ़िएगा ठीके चलिए very good बटा और यहाँ पर जोती जी जुड़ चुकी है जोती जी बहुत बहुत नमस्कार good evening और जल्दी से answer करके बताईए अगला question आपका यह रहा आप सबको बताना है जी टुटी बहुत important है बटा मैंने पहले भी बोला था आप से और अभी भी बोल रहा हूँ जी टुटी के question लगातार exam में पूछा जाएंगे 2020 में जितनी भी exams होंगे तो options आपके हैं इंडिया, इंडोनेशिया, UAE और इन में से कोई नहीं तो फटा फट answer कर दीजे बता दीजे इसका right answer क्या होगा सभी बच्चों के answer आने शुरू हो जाने चाहिए तो देखते है right answer क्या होगा आप सभी का समय शुरू होता है अब जल्दी जल्दी answer करके बताईए इसका right answer क्या होगा और यहाँ पर देखे 20 जी जोड़ चुके हैं वो लिख रहे हैं इंडिया होगा और ज्योती जी ने भी answer किया है बहुत ही बढ़िया, very good शानदार answer आपके आने शुरू हो गए है और यह answer आ रहा है ज्योती जी की तरफ से रामुजी की तरफ से भी और सभी बच्चे लोग एकदम सही दिशा में answer कर रहे है तो यहाँ पर चाए इंडिया ही answer होगा कि इंडोनेशिया answer होगा यह देखना important है बच्चों और यहाँ पर अगर बात किया जाए जी 20 की तो दोनों ही देश आपके सही है तो देखते हैं right answer क्या है right answer is none other than the इंडिया और जी 20 संबेलन बच्चों आपका 2023 में भारत में हो रहा है अब इस्तिस संबंदित महतपोर्ट फैक्स लेख लिए 2023 में बच्चों जो संबेलन हो रहा है वो कहाँ पर हो रहा है तो वो इंडिया में हो रहा है 2022 में कहाँ पर हुआ तो 2022 में यह संबेलन हुआ इंडोनेशिया में 2022 में यह संबेलन हुआ आपका इंडोनेशिया में important है बच्चों ध्यान रखेगा सबी बच्चों के लिए और एक्जाम में निश्चित रुप्चे पूछे जाने की संभावना है clear है इसके बाद बात करते हैं इसके बाद बात करते हैं अगला चीछ जो आपके लिए important है अगला चीछ जो important है आपके लिए वो आपको ध्यान रखना चाहिए जी 20 का आपका जो theme है वो क्या है जी 20 का जो theme है वो भी important है एक्जाम में आने के लिए important है तो जी 20 का जो theme है वो भी मैं आपको बता रहा हूं तो theme भी याद रखिएगा आपके लिए क्या है बच्चों one word, one earth और one family याद रखिएगा बच्चों वसुधायव कुटुम्बगम हिंदी में आप सब लोग जानते हैं वसुधायव कुटुम्बगम का मतलब होता है आपका एक विश्व एक परिवार तो इसका मतलब आपका वही हमारा क्या है जी 20 का लोगों भी है clear है बच्चों को सबी बच्चों को इस पश्ट हो गया होगा अमीद करता हूँ ठीक है तो जी 20 के कोशियां साथ के लिए important है और जी 20 के अगर लोगों की बात किया जाए तो वो भी आपके exam में आ सकता है तो जी 20 का जो लोगों है वो भी note कर लिजे क्या है तो उस लोगों म है कमल के फूल में और सातों पंखुडियां आपकी अलग-अलग महादीपों का प्रतिनेज़ तो कर रही है और इस लोगों का प्रतीक क्या है इस लोगों का मतलब क्या है बच्चों चुनौतियों के बीच में विकास करना इसका क्या है बच्चों उद्देश है यह जी 20 ल आपको नोट कर लेना है भारत को जो अधिष्टा मिली है जी 20 की तो इंडिया की जो प्रेसिडेंसी है वह एक दिसमबर 1 December 2022 से लेकर 30 November 30 November 2023 तक आपका इंडिया के पास Presidency रहेगी यह आपकी यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ Presidency Presidency या अधिशतब इसको हिंदी में बोलते है G20 की इंडिया के पास इतने जिन तक रहेगी उम्मीद करता हूँ क्लियर हो गया होगा आप सबको ठीक है चली आगे बढ़ते हैं Session को आगे बढ़ते हैं Next Question यह रहा मुंसी प्रेमचंद्र का वास्तुविक नाम क्या था What was the real name of मुंसी प्रेमचंद्र आप सबको बताना है आपके options हैं गुलाब राय, नरेंदरना, धनपत राय और रामबोला आप सभी का समय शुरू होता है अब जल्दी से बता देना है इसका सही उत्तर क्या होगा फटा-फट आंसर करिए और बताईए इसके राइट आंसर क्या है जल्दी से बता देना बच्चों बहुत ही बढ़िया question था और शांदार तरीके से आप लोगोंने आंसर करना शुरू कर दिया है और यहाँ पर जो आंसर आ राय, क्योंटी जीने सी लिखाए जोती जीने बी लिखाए आप सभी के लिए बहुत ही आसान question था यह बहुत ही popular question है जो आपका एक्जाम में पूछा गया निते जी जुड़ चुके हैं वो भी ए लिख रहा है जो भी बच्चे नहीं है बैचा session को एक बार like करना है बैटा link को copy करके एक बार share कर दिजे अपने दोस्तों के विच में नए है तो चैनल को subscribe करिए और bell icon को all दबाईए तो देखते हैं right answer क्या है तो इसका right answer आपका है धन्पत रायश्रिवास्तो और मुंशी प्रेम चंद्र बहुत ही प्रसिद्ध है और आपको पता है यह आपके इन्होंने जो इनकी जो एक कृती बहुत ही famous है बच्चों जो रचना बहुत ही famous है आप लोग जानते होंगे गोदान नाम सुना होगा बच्चों आप लोगोंने ठीक है तो comment box में comment करके बताईए इनकी रचना है की नहीं है ठेक है और को इनकी प्रसिद्ध रचना हो तो वह भी comment box में comment करके बताना है ठेक चली आगे बढ़ते है और next question यह रहा आपके सामने नेमलिखित में से किस भारती ने साहित में Nobel पुरुसकार जीता which of the following Indians won't the Nobel Prize in Literature Nobel Prize in Literature किसने जीता है आपको बताना है आपके optionist प्रकार है रविंद्र नाट टैगोर, APJ अब्दुलकलाम, महत्मा गांधी और सर्व पल्ली राधा कृष्टन जल्दी से answer कर देना है, बता देना है इसका right answer क्या होगा, बहुत ही मत्मण question है चान्दार तरीके से answer कर ये, बता देजिए इसका सही उत्तर क्या होगा ामर्जी जी नमश्कार बेटा, गुड इवनिंग जल्दी जल्दी बता दीजिए सभी वो लोग इसका राइट आंसर क्या होगा समय शुरू होता है आप लोगों का अब साहित्य में नोबल पुरुसकार किसको दिया गया कौन से भारती थे जल्दी से बताईए options आपके सामने है आंसर सभी की तरफ से आना शुरू हो जाना चाहिए ठीक है तो फटा फटा आंसर करना है बच्चो जितने भी लोग सेशन में जुड़ों है सबका आंसर आना चाहिए 20 जी ने डी लिखा है रुची जी ने डी लिखा है रामु जी ने भ फटा थोड़ी है तो लिट्रेचर थोड़ा दिमाग लगा यह क्या आंसर होगा एक बड़ पुनर विचार करिए सभी बच्चे लोग नवीन जी ने ए आंसर लिखा है यहां पर की वर्ड है बच्चो साहितिकार थीक है की वर्ड आपका क्या है बच्चो लिट्रेचर है उ सभी बच्चों के आंसर आने शाहिए फटा फट बताना है बटा थीक है तो फुनर विचार करने के बाद आपके आंसर आने शाहिए और देखते हैं राइट आंसर क्या होगा तो ना नदर दैन रविंद्र नाट टैगोर आप सबको पता है बटा इनको साहितिका नोबल ठीक है आप सब लोग को इसको विश्वास करना पड़ेगा यह फरक होता है बटा आपका लाइब क्लास में अगर आप पर पार्टिसिपेट करना है तो कुश्चन में ठीक चलिए वेरे गोड बटा बहुत बढ़ियां 20 जी अभी वी ए आंसर होगा बेटा ज्योती जी ने लिखा है नितय जी ने लिखा रामझी ने लिखा है यह हिंट जो मैंने आपको बताया दीक है जादतर प्रश्चनों में ही उसका उत्तर चिपा होता है बस आपको क्या हक्त करना है प्रैक्टिस इतनी करनी है कि आपकी वह समझ डेवलप हो जाए वह समझ डेयाइब अधक को कापी करके क्या करिए सभी लोग एक बर शेयर करिए और नय है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कीजिए एक लाइक और एक शेयर आपका इस सेशन को मैक्सिम बच्चों तक पहुचा सकता है और उन बच्चों तक पहुचा सकता है जिनको वास्तों मैसे सेशन क्या शकता है क्लियर है चलिए आगे बढ़ते हैं आप दिखिए आप दिखिए मोश्ट इंपॉर्टन कोश्चिन से हम लोग करेंट अफेर के समय न्यूज में चल रहे हैं और जो इस वर्ष में रहे हैं न्यूज में उनको मैं डिस्कस करने जा रहा हूं जिससे सीधे मैं उम्मीद करता प्रशन आपको एक्जाम में भी मिल सकते हैं और 2030 की जितनी भी एक्जाम से उसके लिए आपके बने एफिशल है तो चलिए देखते हैं सबसे पहला कुश्चन ये रहा आपके सामने विजेता कौन है आपको बताना है आपके options इस प्रकार है फ्रांस बेल्जियम पूर्तगाल और अर्जंटीना चाहिए और जल्दी से बताना है इसका सही उत्तर क्या होगा सभी बच्चे लोग आंसर करेंगे और बताएंगे इसका राइट आंसर क्या है जल्दी जल्दी ब बताना है इसका राइट आंसर क्या होगा ठीक है चलिए बहुत ही बढ़िया question है और आंसर बहुत ही तेजी से आने चाहिए अनिकेत कुमार जे जुट सुके हैं हेलो बेटा और आंसर करिए बेटा participate करिए session में जितना ज्यादा participate करेंगे उतना ही ज्यादा लाब मिलेगा औ तो 20 जीने डील लिखा है ज्योती जीने डील लिखा है बाकी बच्चों के भी आंसर आने चाहिए बाकी सब के भी आंसर आने चाहिए फीफा विशुकप का है क्या basically फीफा वर्ल्ड कप 2022 फुटबॉल का विशुकप है यह धियान रखेगा और उसी क्या धार पर आंसर जीने डील लिखा है जोती जीने डील लिखा है और देखते हैं बच्चों विजीता की बात हो रही हैhewी है 2008 और 22 की बात ही घाथ्यो अथ जानना और अर्जिंटीना वरे गुट बहुत ही बढ़िया कुश्चिन था ॉर बहुत ही बेचरी पहुत ही बेत्री तरीके से आप को यहां पर आंसर किया है ठीक है अब चलिए रूची जी ने आंसर किया है डी वेरे गुड बेटा बहुत अच्छे पूर्फरणज़ जी नमस्कार बेटा जल्दी जल्दी आंसर करना और सेशन को एक बार लाइक शेर जरू करना बेटा ठीक अब देखते हैं 2022 के फीफा वश कर लिजे ठीक है उसके बाद फाइनल किसके बीच में हुआ तो फाइनल आपका हुआ था किसके बीच में तो अर्जंटीना फाइनल आपका बच्चों अर्जंटीना और फ्रांस के बीच में हुआ ठीक है विजेता कौन बना तो विजेता आपका बना अर्जंटीना याद क तो थोड़ा था परिवरतन आपको 2018 FIFA कप अगर FIFA कप की बात करें तो इसका जो विजेता है वो पूछा में उच्छा जाता है कि फुटबॉल का FIFA विश्योग अगर पूछा जाता है कि football का FIFA विश्युकप सबसे अधिक बार कि इस team ने जीता है तो वो Brazil ने जीता है ठीकेट तो ये एक detail और बता रहों मिटा सरवाधिक बार FIFA विश्युकप Brazil ने जीता कितनी बार जीता है तो पांच बार जीता है अब ऐसे पढ़ाई करेगा बच्छो न तो यकीन मानके चलिए अगर ऐसे पढ़ाई करेंगे तो selection होगा निश्चित मानके चलिए current affair पढ़ने का best approach आपका ये होता है बच्छों इस बात को धियान रखना है ठीक है तो 2022 का FIFA विशुकप कतर में हुआ final Argentina और France के बीच में हुगा विजेता अर्जेंटीना बना और सरवादिक बार FIFA विशुकप किसने जीता है तो BRAZIL ने जीता है 2018 का FIFA विशुकप का विजेता कौन हुआ तो France हुआ याद कर लेना है अब आपके लिए एक प्रश्ण है बटा, comment box में आंसर करके बताईए, 2026 का FIFA विश्यो कप कहां पर होने वाला है, जल्दी से बताईए, ठीक है, क्यों क्योंकि अगला प्रश्ण भी आपका वही है, चलिए, next question, which three countries will host the 2026 FIFA World Cup Tournament, कौन से तीन देश, 2026 के FIFA विश्यो कप टूर्णामेंट की मेजवानी करेंगे, और यही प्रश्ण बच्चों मैंने आपको दिया भी था भी, और यही देखिए मैंने पूछा भी है, तो जल्दी से आंसर कर दीजे, सभी लोग आपके options इस प्रकार हैं, US है, पर चया हैं, मेक्सिको कनाड़ा, US ब्राजिल, मेक्सिको कनाड़ा, मेक्सिको ब्राजिल, और ब्राजिल, मेक्सिको कोलम्बिया, आप सब क्या options आपके सामने हैं, जल्दी से आंसर कर देना है, बता देना है, इसका सही उत्तर क्या होगा, सभी बच्चे लोग राइट आंशर क्या होगा सभी बच्चे लोग बता देगे राइट आंसर क्या है फटब पताइए इसका तर्क्र क्या होगा और यहां पर अनिकेत जो अंसर कर रहे हैं वो यह डी comment ि स्क्राइब अंसर मेरल क्को सब्सक्राइब क्लास को बिर्ण इंक्लूजिफ बनाना है, लगे अन्ट को इंक्लूजिफ बनाना तो देश को है maximum participation चाहिए बच्चो जब तक participation maximum नहीं होगा तो किसी भी scheme को नहीं बना सकते, किसी भी financial inclusion drive को successful नहीं बना सकते और किसी भी class को हमें successful बनाना है तो maximum पार्टिसिपिशन चाहिए आप लोगों की तरफ से ठीक है तो यह हमेशा जाए रखी fundamental होता है किसी भी चीज के लिए ठीक तो डी आंसर कर रहा है नहीं कि जी और देखते हैं बच्चों यहाँ पर क्या बिन जी बोलना है कि यह आंसर होगा तर तो इंपोर्टन्ट है निहारिका जी ने यह आंसर कर दिया है वेर गुड बटा और जितने भी बच्चे सेशन में जोड़ रहे हैं आंसर सब लोग करेंगे बटा तो वैरीबिल आंसर आ रहे हैं यहाँ पर हो आ ऐ से लिए उसी डिज्टै के भाट यह को बन ओर टेक्चों यहाथ करने का तरीका है न॔र्थ अमेरिका यह आपकर क्या है बच्चों यह आपका गंका कांटिनेंट है ठीके बोलते हैं और इसमें भी तीने зайश तीनों देश है nasıl मेक्सिको ए एन ऐद करलीज़ेगा है ब बहुत ही माद्पूर्ट कोस्टिन है और ऐसे याद करिएगा तो समझ में आ जायेगा आपको क्लियर हो जाएगा रोची जी क्लियर हो गया संद क्लियर redo जी क्लियर हुआ सभी बच्चे लोग जोड़े हैं क्लियर हुआ कि नहीं कैसे याद करेंगे अर्फ अमेरिका माहदीप में clear हो गया कि नहीं हो गया, याद हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, जल्दी से बताईए बटा, ठीके, चलिए, बहुत दी बढ़िया question था बच्चों, जो आप लोगों ने कहाँ पर आंसर करके बताया, very good बटा, बहुत अच्छे है, next question प्यारते हैं बच्चों, next question, अल्मुहद, अल्हिंदी, 2023 नौस्थैनिक अभ्यास में कौन से देश भाग ले रहे, which countries are participating in the अल्मुहद, अल्हिंदी, 2023 नवेल एक्सराइज, आपके option इस प्रकार हैं बच्चों, भारत, रूस और सौधी अरब, भारत और रूस, सौधी अरब और भारत और श्री लंका, तो फटा फटा आंसर कीजिए, बता दीजिए इसका सही उत्तर क्या होगा, जल्दी जल्दी आंसर करके बता देना है सभी बुच्चों को, ठीके, very good बिटा, बहुत ही बड़ीया participation सबकी तरफ से है, आंसर करना शुरू करिए और बताएजिए इसका सही उत्तर क्या होगा, तो देखते हैं यहाँ पर राइट आंसर क्या है, तो अल मोहद अल हिंदी दोजार तेइस नौ सनी का भ्यात में, कौन से देश भाग ले रहे हैं, तो यहाँ पर आंसर आ रहा है, निहारका जी ने लिखा C, बाकी बच्चों के भी आंसर बहुत ही तेजी में आने चाहिए, सुर्भी जी नमश्यार बेटा, गुड इवनिंग, आंसर करिए बहुत ही तेजी में, यह डिफेंस एक्सराइज जो है, यह आपको बताना है कहाँ पर, किस देश के बीच में आव्यूत हो रही है, तो देखते हैं बच्चों, यहाँ पर राइट आंसर क्या है, तो पढ़ना, एक्जाम में क्या पूछा जाता है, बच्चों मैं आपको बता दूँ, तो अगर डिफेंस एक्सराइज है, सभी लोग नोट कर लिजे बटा, डिफेंस एक्सराइज है, तो आपको पता क्या-क्या होना चाहिए, सबसे पहले यह किस टाइप की है, विश आपका वायू से ना किये, इसको आपको क्या करना है, ध्यान रखना है, पहली बात, दूसरा बात याद रखना है, जो एक्जाम में पूछा जाता है, कहां पर हो रही है, कहां पर हो रही है, ठीक है, और तीसरी चीज आपको याद रखना है, किन दो देशों के बीच में हो तो यह तीन प्रश्णों का उत्तर पलाशने का प्रयास करिएगा जब भी कोई अध्धा अभ्यास करिएगा तो अब टू दे लेवल ऑफ इस्टेट सिविल सरुषेज और एसेसी के मेंस के एक्जाम तक के लेवल जाएगा जितने भी एक्जाम है बच्चों सब में आपका क् आपको गलत नहीं होगा और यहां पर देखिए इसका आंसर हमें मिला कि नहीं विश टाइप ओफ एक्सरसाइज है तो यह आपकी जल से नेवल एक्सरसाइज है बच्चों आप देख सकते हैं यहां पर प्रिश्ण में ही मेंशन है नौ सैनिक अभ्यास है ठीक है इंपॉर् और भारत क्लियर हो गया सब बच्चों को सब बच्चों को क्लियर हुआ कि नहीं बटा आप कोई विद्ध अभ्यास आप पढ़ रहे हैं तो आप ऐसे पढ़ाई करिएगा तो यकीन मान के चलिए सेलेक्शन होगा ठीक है क्रश्ण आपका बनेगा एक्जाम में ठीक यही त सब को बताना है इंडिया बंगलादेश इंडिया श्रीलंका इंडिया चाइना और इंडिया यूग के आपके आपके आप्शन है फटा-फट आंसर बताईए इसका राइट आंसर क्या होगा सभी को बताना है और युद्ध अभ्यात्मिन defense exercise में कौन से तीन प्रश्णों का और तरस तलाशना है मैंने आपको पहले बता दिया किन देशों के बीच में है कहां पराईजिस हो रहा है और किस प्रकार का भ्यास है तो जल्दी से बताईए सर इसका पूरा लिष्ट मिल सकता है exercise के आप तक जो हो जूक है बिलकुल मिल सकता है बटा सुर्भी जी क्यों नहीं मिलेगा अभी बस इसके explanation में ही आपको मिल जाएगा देखे जैसे ही आप पच्चे प्रशन करते हैं उससे पहले ही मैं समझ जाता हूँ पूरवबाद में इ अंटी जी ने डी लिखा है वेरे गुड बटा और अमर जी जी सी लिख रहे है तो देखते हैं बच्चों कोंकरण अभ्यास किसके बीच में है तो इंडिया यूके एकदम सही आंसर है बच्चों याद कर लिजेगा और देखिए किन दो देशों के बीच में है तो क्या है इंडिया और यूके के बीच में पहला कोश्चन तो हमें यहीं मिल गया आंसर तो इंडिया और यूके के बीच में है दूसरा आपका क्या है बच्चों ठीक है इसके बाद यह आपका किस प्रकार का अभ्यास है बच्चों तो यह प्रश्ट में ही दिया है तो नैवल एक्सरसाइज है या नौसेनिक अभ्यास है यह आपको ध्यान रखना है और इंडिया यू कि आपका एकडम सही उत्तर है क्लियर है बच्चों सबको सबस्ट हो गया ठीक है बहुत ही बढ़िया कोशन था और चांदार तरीके से आप लोगोंने आंसर करके बता दिया ठीक है चलिए आप देख लेते हैं बच्चों यह एक्स्प्रिति अभ्यास जो है वह किसके किसके बीच का है तो वह इंडिया साथ में ठीक है इसका पीडियाफ मिल जाएगा परचान नहीं होना किसी बच्चे को डाउनलोड पीडियाफ का लिंक देखिए उपर लगा हुआ है बच्चों ठेक चलिए इसके बाद मित्र शक्ति की बात करें तो यह इंडिया श्री लंका का है ठेक मैत्री एक्ससाइज क अगर बात करें तो इंडिया थाइलेंड की बीच का है वज्र प्रहार की बात करें तो इंडिया और यूएस की बीच का है इंडिया अमेरिका युद्ध व्यात की बात करें तो यह भी इंडिया और अमेरिका की बीच का है नोमाडिक अलिफेंड की बात करें तो इंडिया और सिंगापूर तो ये पूरा चार्ट मैंने आपको क्या किया है देकर बता दिया है जितने भी महत्पुन यो धव्यास होते हैं ये मैंने किन देशों के बीच में होते हैं भारत और किन देशों के बीच में ये मैंने पूरा चार्ट आपके सामरे प्रदर्शित कर दिया है जो एक बच्चे ने अभी request किया था, उससे पहले ही बच्चों में समझ जाता हूँ कि आपकी क्या demand होगी, क्या आपका doubt होगा, इसलिए आपके लिए पूरा chart मैंने क्या कि आप repair किया और लेकर आया, ठीक है, समझ में आ रहा है बटा, पसंद आ रहा है session तो एक like और एक share तो the challenge of world poverty, आपके options इस प्रकार है, जयांदरेज, एडम स्मित, अमर्त सेन और गुनार मेलडल आपके option है, जल्दी से answer कर दीजेगा, बता दीजेगा इसका right answer क्या है, बहुत ही important question है बटा, सभी बच्चों की दरफ से answer बहुत ही तेजी में आने चाहिए, शांदार तरीके से ज जल्दी जल्दी answer करना शुरू करिए, अब very important books, books and author के प्रश्ण आते ही आते हैं बच्चों, दो से तीन प्रश्ण रहते ही रहते हैं परिच्छा में, important है आपके exam के लिए भी ये book भी और ये author भी बहुत ही famous है, जल्दी से बताए, जयती जी ने भी answer किया, very good बटा, बाक यहाँ पर right answer क्या आ रहा है, यहाँ पर right answer क्या आ रहा है, फटाफट सभी बच्चों को बता देना है, right answer क्या होगा, ठीक है, तो चलिए देखते हैं, यहाँ पर right answer क्या है, तो गुन्नार्ड मेंडल is the right answer, और books and author में याद रखिएगा बिटा, आपको जो महत्वण किताब न्यूज में रही है, वही आपके लिए important है, जैसे कौनकों सी चीज़ें आपके लिए important है, जैसे ग्यानपीट पुरुसकार, किस को मिला, किस कृती के लिए या उपरन्यास के लिए मिला, इसके बाद साहित एकाद्मी पुरुसकार, टोटल हिंदी और इंगलिश में देख ने अगर कोई बुसक लिए या autobiography लिए तो वह आपके लिए important हो जाती है, ठीक है, समझ में आरी है बाद बच्चों कैसे त्यारी करनी है इसकी, ठेक चलिए, तो D answer आया, वेरे गुरुटा, चलिए, आज बात करते हैं, next question, ये रहा आपके सामने, discovery of India किस ने लिए, who wrote the discovery of India एक और question, और बहुत ही महत्पुन और बहुत ही common question मैंने आपके सामने पूछा, जो आपको बताना है, right answer क्या है, महत्मा गांधी, सर्दार बल्लबाई पटेल, इंद्रा गांधी और जबाहला ने हूँ, जल्दी से बता दीजे, answer करके, इसका सही उत्तर क्या होगा, बहुत चलिए, यहाँ पर answer आना शुरू हो गया है, यह बहुत अच्छी बात है, और participation आपनों का बहुत ही बेतरीन है, session अगर पसंद आ रहा है, तो एक बार क्या करना है, बटा, like करना है सबको, link को copy करके, एक बार share जरूर कर देना है, बटा, और नए है, तो चैनल को subscribe जरूर कर लिजे, पंडित जवाहरला नहरू ने काक लिखी, discovery of India लिखी, भारत की खोज नामक पुस्तक लिखी, बहुत ही important पुस्तक है, और आपके exam के दृष्टी कोण से बहुत ही जज़ा important है, clear है बटा, तभी लोग note कर लिजेगा, ठीक है, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अगला question है, ठीक है, और बता दीजी, आंसर क्या होगा, आर्यंका, सबालेंका, एलेना, राइबकीना, एगा स्वेडेक, और उस जेबियूर आपके option है, सबको बताना है, expected question की श्रिंखला में एक अती महत्पूर्ण question है, long tennis से question आता ही आता है बच्चों, US Open से, Wimbledon से, आपके Australian Open से और French Open से, चार आपके हैं, और चारों में से एक पूछता ही पूछता है, बच्चों, खेल में अगर प्रशन आएगा, तो इसकी संभावना सरवादिक होती है, ठीक है, और यहाँ पर सुर्भी जी ने D answer किया है, very good बटा, और जियोती जी ने B answer किया, अनिकेज जी ने C answer कि जल्दी जल्दी बताइए बटा, जैसे जैसे समय आपको मिलता जाएगा, वैसे वैसे answer आप लोग क्या करेंगे, रिव्यू करेंगे, यह मैं जानता हूँ, इसलिए freeze करिए उसको, राइट आंसर क्या है, जल्दी जल्दी बताइए, अमर जी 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 बोल रहे है, आनिकेज ज्यादा, तो सब को क्या कर लेना है, नोट कर लेना है, और बहुत अच्छा कोश्चन है, अब इनके बारे में कुछ जोटेल देख लीजए, यह बेलारस की है, बेलारस की आरेना सबलेंका ने आस्ट्रेली ने उपन दोजार तेईस में मही लाइकल में खिता, इन्होंने ह तो यह तीनों चीज आपको पढ़ना है, इसको ध्यार रखिए, तीनों चीज, क्लियर है, विजेता कौन है, किस देश की है, और किस को हरा कर उनोंनों खिताब जीता, यह तीनों डीटेल आगर आपको स्पोर्स इवेंट देख रहे हैं, तो ध्यान रखिएगा, क्लियर हो बच्चों कैसे पढ़ाई करना कर इंटरफिर की, सबको इसपर्श हो रहा है कि नहीं, जल्दी से बतादेजिए, कैसे पढ़ाई करना कर इंटरफिर का, सब बच्चे लोग बताएगा, यह जब एक्जाम आप देंगे ना, तभी आपको समझ में आएगा, या जब पेपर ह मज़ में आता है कैसे कुछन सुचना जा रहा है, ठीक है, सबको क्लियर है कि नहीं, जल्दी से बताएगे कैसे क्लियर हो रहा है, कैसे पढ़ाई करने यह बटा कर रहें पर इंटरफिर के बताएगे, अब देखिए, आरेन सवालेंका यूक्रेन पर रूसी आकरवना के बा बच्चों, बहुत इंपोर्टन कोश्चन है, तो बीजी लिख रहें है, यह सर, बाकी बच्चों भी पताएगे, कैसे पढ़ाई करने यह बच्चों, यही इस सेशन का अपदेश है, आपको सिखाना की करेंट अफटर प्रिपेर कैसे करना है बच्चों, आगे बरते हैं, अब तक 6 grand slam जीतने वाली, एक मात्र भारती महिला टेनिस खिलाडी कौन है, आपके options से प्रिकार है, सानिया मिर्जा, साइना नहवाल, अंकिता रहना और कर्मन कॉर्थंडी आपके option है, तो जल्दी से उतर दीजेगा, बता दीजेगा इसका right answer क्या है, बहुत ही अच्छा question है, और शांदार तरीके से बता दीजेए, इसका right answer क्या होगा, फटा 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 आंसर कीजेए, और बताईए इसका सही होतर क्या होगा, ठीक है, सब के ही आंसर आने चाहिए, आप सभी का समय शुरू होता है, अब फटा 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 आंसर कर दीजेए, छे grand slam जितने वाली एक मात्र महिला टेनिस के लाड़ी भारती पूछ रहा है बच्छो, अब भारती पूछ रहा है तो यही आपके लिए हिंट भी है, जल्दी से बताईए देखिया, मर्जीत जी भी लिख रहा है, यससर क्लियर है, आनि केट जी भी लिख रहा है, बहुत बहुत ही बढ़ीया participation है, session आप सबका बहुत ही बहुत ही बहतरीन है, और लेकिन like नहीं कर रहा है, एक बार सभी लोग session को like और share कर दीजे, एक like और share आपका session को maximum बच्चों तक पहुचा सकता है, जिनको वास्तों मैसा session क्या सकता है, टेक तो B answer आ रहा है बच्चों यहाँ यहां पर भी आंसर आ रहा है और यहां पर मैं समझ रहा हूँ किस में confusion है आप लोग को साइनिया मिर्जा और साइना नहीं वाल में तो यहां पर tennis खिलाड़ी पूछा है तो confusion नहीं होना चाहिए यहां पर tennis खिलाड़ी पूछा है अगर यह ध्यान दे देंगे तो आपका answer बन हैं हाली में सानिया और रोहन बोपन्ना की जोड़ी ने ब्राजिलियाई टीम से आस्ट्रेलियन ओपन मिश्ट्रित यूगल किताब हारा सानिया फरवरी में दुबई में एक प्रतियोगता के बाद सन्यास ले लेंगी और छे ग्रैंट स्लैम डों नामें टेनों नहीं जीत बहुत ही बहतरीन आंसर बच्चों की दरफ से निमलिकित में से किसे नोबिल पुरुसकार नहीं मिला है जल्दी से बताना है बहुत ही इंपॉर्टन कोशन है बच्चों आपके लिए आंसर करिए बताईए इसका राइट आंसर क्या होगा और सभी बच्चे लोग बताएंगे बटा और आप सबका समय शुरू होता है नोबिल पुरुसकार इस बेरी इंपॉर्टन बच्चों आवार्ड्स में अगर कुशन आएगा तो सबसे पहली प्रियॉर्टी नोबिल पुरुसकार की दिलाती है निहारिका जीने लिख दिया है महात्मा गांधी वेरी गुड बैटा और बहुत ही बहुत भेतरीन आंतर आपकी तरफ के आने शुरू हो गए आने की जी भी लेख रहे हैं वेरी गुड बैटा इट अप यहां पर देखिए यहां पर जितने भी लोग हैं महात्मा सब को Nobel मिला है तो देखिए अमर्त से इनको किस फील्ड में मिला है बच्चों तो अर्थशास्ट में मिला है अर्थशास्ट का Nobel इनको मिला है याद कर लीजिए ठेक Mother Teresa को Nobel शान्ती पुरुसकार मिला है ठीक है? इनको Nobel शान्ती पुरुसकार मिला है नोट करते जाए बच्चों बहुत important है और यहाँ पर CV रमन को जो है इनको भी Nobel पुरुसकार मिला है बच्चों रमन effect के लिए clear है? याद कर लेजिगा बच्चों इनको रमन effect के लिए Nobel मिला है और इनको याद कर लीजिए बहुत important है आप सब बच्चों के लिए clear है? सभी बच्चों को समझ में आ रहा है सभी बच्चों को समझ में आ रहा है clear है बटा? बहुत ही important चीज है तो यहाँ पर इसमें आंगी बटा दिया किसके चेत्र में Nobel मिला तो अर्धशास्ट में Nobel मिला शांति में Nobel मिला और भौतिकी में physics मतलब क्या होता है बच्चों चली यहाँ पर भी हम लोग क्या करते हैं? हिंदी ही लिख लेते हैं क्यों? क्योंकि क्योंकि क्या है? तो भौतिकी, फिजिक्स को क्या बोलते हैं बच्चों, भौतिकी का नोबिल पुरुषकार किसके लिए मिला बच्चों इनको, तो रमन प्रभाव के लिए मिला था, याद कर लेजे, रमन इफेक्ट, इंपोर्डन्ट है, और महत्मा गांधी, आल्दो, आपके नोबिल शान् सेंडर्ड है, ये शो करता है बच्चों, पश्चिमी देशों का, यहाँ पर देखिए, राजु जी लिख रहा है, वेरी गुड बटा, अमर्जीत जी, ताजु जी आनि केट जी, वेरी गुड, बहुत अच्छा है, वेलफेर एकनॉमिक के लिए, वेलफेर एकनॉमिक के ल मिला, तीवी रमन को कब मिला, तो 1930 में मिला रमन प्रभाव कहे जाने वाले प्रकास से के प्रकीणन पर उनके कारे के लिए बहुत की कनोबई मिला, और यहाँ पर एक बहुत पर डिटेल आपको पता होनी चाहिए, महत्मा गांधी को चार बार नॉमिनेट किया गया चलिए, मेरा एक confusion है, G20 समिट मीटिंग में पता कहां हुआ है, अब कितना नभी हुआ है, उसका पूरा लिष्ट नहीं, एक दिन दे देजेगा लिष्ट, पैटा session daily attend करिए सुर्भी जी, current affair का, उसमें G20 के आज के session में भी मैंने तीन question कराया है, और पिछला session जो 23 तारीका उसको देख लिए, तो मिल जाएगा आपको, तेक चलिए, next question बच्चों, 2022 में Wimbledon महिला और पूरुष किताब के विज़े था कौन है, 2022 में Wimbledon महिला और पूरुष किताब के विज़े था कौन है, लॉन्टे इसका question है, who are the winners of the Wimbledon women's and men's title in 2022, आपके option है, Elena Raibakina, Novak Jokovic उन्स, जेबियू, Novak Jokovic, Elena Raibakina, Nick Kirgios, और Venus Williams और Raphael Nadal, आपके option है, आप सभी लोगों का समय शुरू होता है, अब जल्दी जल्दी answer करिएगा, और बताइएगा इसका सही उत्तर क्या है, very very important question again here for you, और आप सब को बताना है इसका सही उत्तर क्या होगा, जल्दी से चली, बहुत ही बढ़िया question था, और शांदार तरीके से आप लोगों यहाँ पर answer किया है, participant किया है, और very good बता, बहुत ही बढ़िया, शांदार answer सब की तरफ से, यहाँ पर answer सब की आने चाहिए, अमर्जी जी कहने है, यह होगा sir, log कर दीजिए, तो देखते हैं बच्चों यहाँ पर क्या answer है, तो यहाँ पर answer है, बिल्कुल, Elena Rai Bakina और Novak Jokovic, याद कर लिजे, यह women's में है, और यह men's में है, clear है, अब याद रखिए बटा, आप क्या क्या चीज़ देखनी है, अब यह देखना है बच्चों, कि जो यह विजेता है, इन्हों ने जीत, अब जब तीसरा किसको हराया, किसको हरा कर दीता, यह भी आपके लिए important है, तो किसको हराया, और तीसरा बच्चों आपका किस देश के हैं, यह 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 आपको तयार करना है, यह तीनों ही question बच्चों आपके क्या है, exam में पूछा जाते है, current affair में, और अगर ऐसे में कितना बहतर तयारी कर रहा है, तो competition भी relative है बच्चों, तो इतना बहतर तयारी करीं किरिये कि आपका नितर तैयारी कर भी रहा हो, तो आप उससे भी बहतर तयारी करता है, और जब बहतर त्यारी करेंगे तभी सेलैक्शन होगा, बच्चों यगीन मानके चलिएばいопर और एक एक नमबर पर एक एक हजार दो दो हजार पच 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 हजार बच्चे रहते हैं बच्चों ठेक याद रखें competition tough है आगे बढ़ते हैं देख लिजे 23 वर्षी है एलेना रायबगीना grand slam जीतने वाली कजाकिस्तान की पहले खिलाड़े हैं तो important है बच्चों आपके लिए किसके खिलाड़े हैं तो कजाकिस्तान की important मैंने बोला था न किस देश के हैं note कर लेना है ठेक important है कितने वर्ष की हैं तो 23 वर्ष के है नोवाक जकोविच जो है चौधा विंबल्डन पर उनका एकल खिताब है और कुल मिलाकर उन्होंने 21 grand slam जीते हैं वह 22 के वह 22 के राफिल नडाल के जो record है उससे सिर्फ एक grand slam पीछे हैं याद कर लेज़ेगा बच्चों important question है ठीक है तो ये भी आपके एक्जाम में पूछा जा सकता है चौथा सीधा विंबल्डन है और 22 का जो राफिल नडाल के क्या है बच्चों खिताब का record है वह तोड़नेस के लिए एक grand slam उनको और जीतना है वह उन्हों इस record को तोड़ देंगे ठेक चलिए next question भारत में हिंदी दिवस या राष्ट्री हिंदी दिवस कम बनाए जाता है वेन इस दा हिंदी दिवस और नैशनल हिंदी डे सेलेब्रेटेड इन इंडिया सब को बताना है बहुत यह अच्छा लोग answer करके बताएंगे इसका right answer क्या है राष्ट्री हिंदी दिवस कम बनाया जाता है very important question again आप सब के answer आने शुरूर जाने चाहिए ठीक है तो देखना होगा important सभी बच्चे लोग फटा-फट answer करिए बहुत आसान question है बटा at the same time important भी आपके लिए तो देखना होगा important कित बतना सही है कितना गलत आप लोग बता रहे हैं सभी लोग बताईए सही तरीके से क्या करना है answer करना participate करना सी answer आरा बच्चो very good बटा और बिलकुल 14 सितंबर आपका एकदम सही उत्तर है और ये प्रश्न तो सब बच्चे को आता होगा हिंदी दीवस बहुत अच्छा question है ब साल 14 सितंबर को हम हिंदी दीवस की रूप में मनाते हैं याद कर लिजे का बच्चो ठीक है विश्व हिंदी दीवस लेकिन 10 जनवरी को मनाया जाता है इसमें confusion होता है बच्चो तो याद कर लिजे विश्व हिंदी दीवस कब तो 10 जनवरी को ये भी question आपके लिए important है ठीक तो 10 जनवरी 1975 को नागपूर में आउजित किया जा था पहला विश्व हिंदी सम्मेलन इसलिए इसकी विश्व हिंदी दीवस के रूप में हम इसे विश्व हिंदी दीवस के रूप में 10 जनवरी को मनाते हैं ठीक है याद कर लिजेगा 14 सितंबर 1949 को ये date भी आपके लिए important है क्या किया गया तस्तम इधान सभाद्वारा ओफिशिल लेंग्वज के रूप में हिंदी को देवनाग्री लिपी में अपनाया जाता है यहाँ पे 4-5 कुश्चन मैंने आपको और दिये जो आपके लिए सेशन के उप्योविता को बलाते हैं आगे बढ़ते हैं बच्चो किस वर्ष को बाजरा का अंतराश्च्री वर्ष घोशित किया गया है जल्दी से बताइए आपका समय शुरू होता है अब 2021-22-2324 फटा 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 आंसर आना शुरू हो जाहिए और जल्दी से बता दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा इंटरनेशनल इयर अफ मिलट किसे गोशित किया गया है very important budget में भी आपका क्या है millets का जिक्र है ठीक है तो global hub of millet जो है इंडिया को बनाना है श्ट्री अन जो हमारे budget में लिख किया गया है ठीक है तो जल्दी से बताइए निहारिका जी लिखने है 2300 का very good बिटा बिलकुल बिटा रसुरू बिजी जो days के साथ theme भी आते हैं अभी तो बताया session में आप लेट जोड़ी है playback करके वीडियो देखिए ठीक है तो important है पूरा current affair कैसे पढ़ना यह मैं आपको सिखा रहा हूं बिटा इन sessions में तेक और बहुत ही बढ़िया और सब कुछ बोली में रहा निकेजी कह रहे है आप तो बोल रहे अब भारत सरकार ने अंतराष्ट्री बाजरा वर्ष 2023 के प्रस्ताव को दिया था UN को सही उतराष्ट महासाबा को जिसे सी उसने स्विकार कर लिया है ठीक है अब United Nations General Assembly ने क्या कहा स्विकार कर लिया 2023 के दौरान International Year of Millet के उत्सवा में 140 के अधिक देशों में भारत के दूता तो यहां भी आपके एक्जाम में आ सकता है ठेक चलिये नेक्स क्यूसिन किस राज ने खेलो इंडिया यूथ गेम्स खेलो इंडिया यूथ गेम्स गेम्स 2021 में शीर सिस्तान परक्या है बताना है बच्चों 21 है करनाटा खरियाना अंधर प्रदेश ओडिता और 2021 वाला पूछा है ध्यान रखे का बच्चों तो यह संस्क्रण आपके लिए इंपॉटेंट है यह प्रश्ण इसले टफ हो जाता क्यों क्यों क्योंकि 2021 का पूछ्टी है ठेक अगर 2022 होता तो आपके ल होगा जल्दी से बता देने यह आंसर अनिकेज जी लिख रहा है बहुत ही अच्छा कोशन है बता देना है इसका राइट आंसर क्या होगा और आप लोग पढ़ते रहे तो यकीन मान के चलिए करेंट अफेर आपके लिए आसान होने वाला है बच्चों बहुत ही जादा ठे बच्चे लोग फटा फटा आंसर करिए ठीक है तो हर्याना इस दर आइट आंसर है नेक्स्ट कुश्चन किस देश ने 2030 तक सेवा निवर्स्ति की आयू रिटार्यमेंट एज 62 से बढ़ाकर 64 करने की घोशना की है ठीक है तो देखते हैं बच्चों कनाडा जापान फ्रांस स्री लंक का आपके option है समय शुरू होता है अब जल्दी जल्दी बताइए इसका right answer क्या होगा which country announced to increase the retirement age from 62 to 64 by 2030 सबके answer आने चाहिए बटा बहुत ये अच्छा question है news में था इसलिए डाला है इक्जाम में भी आने की पूरी समभाव ना है क्यों क्यों क्योंकि retirement age बढ़ाने की बात है बटा ठीक और important हो जाता है ये question news में था फ्रांस लिख रहे ही नियार का जी very good बटा बहुत ही बढ़िया बाकी बच्चों के भी answer आने चाहिए क्यों नहीं answer को like और share करते रहिए ए 2030 तक retirement age 62 से बढ़ा कर 64 कर देंगी सरकार ने देश की pension प्रणाली को आर्थिक रूप से संसूरित करने के लिए अशा किया है और पूर फ्रेंच पेंशन आयो 2023 से हर साल तीन महिने बढ़ाई जाएगी clear है बटा important है सभी लोगों ने बहुत बढ़ी answer किया सुर्भी जी ने अ इमले खित में से कौन सा कथन G20 के बारे में सही आपको बताना है G20 के अदिश्था वरतमान, तत्काल अतीत और भविश्य के में जमाने देशों से बनी एक ट्रोई का द्वारा समर्थित है G20 का एक इस्थाई सचिवाले है 2015 में G20 के अदिश्था चीन के पास है और G20 प्र आया तो एक बार लाइक किजिएगा, शेर किजिएगा, नए है तो चनल को सब्स्राइब किजिएगा और कमेंट बोक्स में इसका अंसर करिएगा, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए थैंकिंग यो वरी मच, बेस्ट आप लग्ड़।